पांच रन और तीन विकेट ये कहानी साल 2019 की है न्यूजिलैंड के सामने से फैनल मैश था टीम इंडिया के तमाम दिगगा जाते हैं रोहिट शर्मा एक रन बनाकर चार बॉल में विराट कोली एक रन बनाकर छे बॉल में और केल रहुल साथ बॉल में इकरम बनाकर पवेलिन लॉट जाते है वो आखरी मैश था जब टीम इंडिया ने वर्ड कप में ओडियाई मैश खेला था और उसके जख्म जो हैं आज तक ताजा हैं वो तकलीफ आज तक हमने भूल पाए क्योंकि एक मैश जीते तो फाइनल में जाते शायद फाइनल भी जीत जाते और धोनी की विदाया लगो जाती लेकिन वो साल 2019 था तब हमारा चंद्रियान भी फेल हुआ था लेकिन ये साल 2023 से चंद्रियान जान पर पहुँचा है और ना सिर्फ जीता है बलकि पहली नज़र में अगर आप स्कूर कार्ट देखेंगे तो च्छाती चोड़ी करकर आप कह सकते हैं कि यार तालिस उवर तो जीता दिया पैट कमिंस को छक्का मार के जीता है हलके नहीं जीता है घजब का छक्का मार है क्या बल्लेबाजी की है हमारे गेनबाजूं के सामें तो आस्ट्रेला काई नज़र ही नहीं आ रहे थी ये नया भारत है और ये उमीद है कि भारत इस वर्ड कप में कुछ अन्होनी करेगा खर आपको जानकारी के लिए बता दें कि चे विकेट जीता है और ये इतिहास रचा गया है हमारे गेनबाजूं की वज़ा से इतिहास रचा गया है विराट कोली और केल राहूल की उस बल्लेबाजी की वज़ा से जिसने आज दुनिया को उनका मुरीद बना दिया हमारा जो टीम इंडिया में डगाउट था उसमें कॉन्फिडेंस भर दिया जज़बा भर दिया फैंस के दिलो जामे जोश भर दिया और ये बता दिया कि अगर आस्टेलिया को पटक दिया है पहले मैंश में तरफा तो फिर सारी टीमों को हम पटक सकते हैं और इस बार विराट कोली, रोहिट, शर्मा, रवी, अश्विन जैसे तमाम सीजर खिलाडियों के लिए ये वर्ड कप हम जी सकते हैं लेकिन भाई वो जो तीन पर तीन तीसरा ओवर में जो तीन विकेट गिरा उसके बाद जब विराट कोली का वो शॉट था हिजलवुट की बॉल पर और मिचल माश दोड़ते हैं सामने से एलेक्स केरी आते हैं केरी को देखके थोड़ा डिस्ट्राक्ट होते हैं फिर जमीन पर गिरते हैं क्या चूट चूटता है मतलब वो शॉट जब लगा था तो मेरी धड़कर धग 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 मुझे लगा गया मैच विराट था तो मैच था इसके बाद हारदिक आते हारदिक ठीक है खेलते हैं अच्छा लेकिन वो भरोसा जो है विराट पर वो नहीं मिलता कहीं और वो भरोसा बहुत कीमती होता है मुझे लगा मैच गया लेकिन जैसे ही मिचल मैच ने क्यांच गिरा है मैने का गुरू आत दिन अपना राट पर भरोसा है विराट पर भरोसा है मैच जीत गया 200 रंद तो चाहिए आप यह लड़का मौका नहीं देगा अला कि शॉट पिच में बहुत परिशान किया सर पे बॉल लगी बहुत सारे इशूज हुए लेकिन विराट कोली ने दमदार पारी खेली ये अलग बाते की बात में उसी हिजल वुड ने लाबुशेन से कैश करवा कर उनको विकट गिरा लेकिन जब तक विकट गिरा था तब तक 167 रन हो गए थी 1999 चे था टीम इंडिया दीट की दहलीज पर थी और ये क्लियर था कि मैच अब तो विराट कोली के बारे में मशूर भी है कि यार जब कहानी टफ से टफर हो जाती है तब विराट जो है वो दिखा देते हैं और विराट इतने क्यों महाने यहां नजर आता ऐसे ही नहीं कोली को विराट कहते हैं जबरदस प्लेयर यार मतलब जब वो बल्लेबाजी करने आये तब टीम का स्कोर दो विकट एक रन पर था उसके बाद थोड़ी दिर में तीन विकट हो गया हालत खराब थी लेकिन उसके बाद टीम इंडिया जो है धीरे-धीरे कवर करती है धाई करोन आदमी तो खाली यार बैट के होट सार पे लाइव देख रहे थे आप सुचे ना क्या कहानी चल रहे थे विराट को एक गेंड भी लगती है लेकिन सारी चीज़ों से हटके विराट जब इंडिया के जद दाव पर लगती है तब मैच जिदाते है हमें याद है आप याद कीजिए कि कैसे विराट कोली ने पाकिस्ताने खिलाब भी लबग हरावा मैच जिदात और इसलिए विराट कोली को इतनी महांता की श्रेणी में लिया था कि यार विराट जैसा कोई नहीं है विराट अपने आप में कहानी है उनके बारे में जितनी तारीफ की जाए उतना कम है और विराट जैसे बल्लेबाजों को विदाई अगर आपो करनी तो यह वर्ड कप उन्हें डेडिकेट करना पड़ेगा मचाताओं कि टीम इंडिया इस मैच को जीतनी के बाद जो जजबा लेगी जो जुनून लेगी वो डेडिकेशन में ले जाए हला कि तारीफ यहाँ पर एक आदमी के और होनी चाहिए जिसका नाम है केल राहूल कमाल लाजवाब राहूल और राहूल यार नेक्स लेवल के प्रेयर आज 97 रंट होके इससे पहले 26 रंट होके थे उससे पहले 52 उससे पहले 58 उससे पहले 49, 111, 32, 49, 108, 26 पर चार और पांच नंबर पर यह बंदा जो है इतना कंसिस्टेंट हो गया है कि आप इसकी तारीफ में कसीदे पढ़ते चाहिए अलाकि मुझे बोस नहीं लगता है कि विराट राहूल को चार नंबर पर राहूल ने बोस मैश कहा भी जब उने मैन आप द मैश दिया गया कि आर वो बहुत खुश है हलाकि वो चाहते थे कि वो शता कूरा कर ले 97 पर वो गए हार्दिक पांडिया के साथ कुसी का रिकॉर्ड पूरा नहीं होता मतलब हार्दिक पांडिया जब मैंने देखा कि 17 रन बाकी थे और थोड़े से रन उनको ट्रिये थे मैं जब बता थे हार्दिक जो है वो पाता है तो ठीक है लेकिन हार दिक के रहते हैं नहीं पता था यह बात रहुल ने कहीं भी कि I wanted to get a hundred by four and six कभी और शायद मिल जाएगा अलाकि रहुल यह भी कह रहे थे कि वो शावर लेकर आये थे पैरवर आराम से रिस्ट कर थे तब तक पता लगा मैट जो है वो खतम हो और कहानी जो है वो घड़बड हो गई लेकिन आपको जानकर हिरानी होगी कि यह उस्ट्रेलिया के साथ पहली बार है कि वर्ड़कप के पहले मैच में हो आ रही है मतलब आस्ट्रेलिया 1999 2003 2007 2011 2015 2019 में हर बार पहला मैच जीती थी 2023 में पहला मौका है जब वहा रहे है आपको ज 2015 में उन्होंने अच्छी पारी खेली थी और 2019 से फ्लॉप होई थे और आज फिर उन्होंने वन आफ दा बेस्ट नॉप जो है वो खेली तो इन दो प्लियर की वज़ा से हमारा दिल जिगरा गुर्दा जो है वो सब कमाल का हो गया और टीम इंडिया ने धमाल रश्टे सरवाधिक रन बनाने वालों के लिस्ट में वो तीन नंबर बना गए हैं इससे आगे सबसे आगे तो मास्टर ब्लास्टी टेंडूलकर हैं टेंडूलकर ने 13,685 रन दो नंबर बल्लेवाजी करते बनाए हैं रखे पॉंटिंग 3 पर बल्लेवाजी करते हैं 12,612 बना चुक कई बार कहा जाता है हारदिक को लेकर क्या हारदिक रोक लेते हैं आप पता नहीं मतलब ठीक है जो भी कहानी है अलाकि हारदिक ने भी छक्का मातब लगा नहीं था आप उन्हें पूरा दोश्ट नहीं दे लेकिन फिर भी थोड़ा सवाल तो आता है कि यार एक मौका बनता था हारदिक के साथ तिलग वर्मा कभी कहानी हुई थी जब तिलग वर्मा को रोक दिया था अब ठीक है मतलब इसको लेकर चर्चा शुरू होगी क्या तिलग वर्मा वाली चीज़ जो फिर साथ में कर दी इसको लेकर कभी और चर्चा करेंगे लेकिन फिलाल टीम इंडिया को चार नंबर पर राहूल को नहीं खिलाने चाहिए, खास और पर जब पाकिस्तान इखलाव शतक मारा था, वो मैच के बाद दूजगा डिज़र्व करते हैं, मुझे भी पूस नहीं लगता है कि श्रे सेयर एक लापरवा शॉट खिल कर आउट हुई, जो डिज़र्व नहीं चुरवात करते हैं, लेकिन उससे पहले मिचल मार्श का जो विकेट है, वो बुमरा निकाल लेते हैं, बाई साब, विराट कोली की नहीं एनरजी लेवल आज मैदान पर नेक्स लेवल पर थी, बंदा सबसे सीनर खिलाडियों में से एक है, और उसके बाद जस तरह से वो ब चुरवात करते हैं, वो बुमरा निकाल लेते हैं, बागे कोई भी नहीं है, बागे कोई भी नहीं है, इस्टीव स्मित काफी अच्छे टश में लग रहे थे, जब तक जड़े जा की कैसी गें, जो बिलकुल अन प्लेबल थी और वो बेस्ट बॉल वर्ट कब 2030 की थी, जिसमें वो ठाक डंडा बुल लगता है, और आउट वाते हैं, कबाल की बॉल थी, जड़े जा ने वो जो अपना पच्छवा और च्छटवा ओवर किया था, उसने पूरा मैच पलट कर रहा दिया, और उसका असर ये रहा कि, पहले स्मित आउट वे, फिल अच्छी बले बाजी करे थे, लेकिन केल रहूल ने जड़ेजा की बॉल पर एक अच्छा कैश पकड़ा, और फिर तो कहानी खतम ही हो गई, इधर जड़ेजा ने विकेट चिटकाना शुरू किया, तो कुल्दीप ने का कि भाईया, हम भी आपर हैं, आप अकेले कैसे करें और उसके बाद कुल्दीप ने भी उनका मैक्सवेल का विकेट निकाला, मैक्सवेल को उन्होंने बोल्ड मारा, मैक्सवेल भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लियर है, बले बैट सबसे, कैमरन ग्रीन आज फिर रेड सिगनल लेकर चले गए, 15 रन बनाए, मिचल स्टार्क निच्छी बले बाजी किया, 28 रन बनाए, 28 रन कमाल की पारी थी, कैमरन ने 15 खेले, I think वो स्टार्क की पारी की वज़ास से 199 जैसे तैसे पहुंचे, जो इंडिया के खिलाफ सेकेंड इनका लोवे स्कोर है, ये अब तक का है, स्पिन डेपार्टमेंट वोस फैंटास्टिक फैंटास्टिक क्योंकि 105-6 रन देकर 30 ओवर में अगर आप 6 विकेट निकाल लेते हैं, तो आपकी स्पिन तिकड़ी जो है, बहुत मजबूत है, तेस गिनबाजी भी अच्छी थी, बुमरा ने 10 ओवर 35 रन देकर 2 विकेट निकाले, वर्डक को आगास किया, हार दिक थोड दिमाग खराब हो गया था, लेकिन वो तीनों जाने के बाद, दो रन पर तीन विकेट उसके बाद फिर मामला गड़ बढ़ाया, लेकिन ठीक है, फिर हमने कमबाक किया, और देर इट वस विराट कोली एन केल राहूल शो, जबर्दस पारी, विराट थोड़ा सा मिस कर गए उनने कमप्रीट करना चुए था, लेकिन केल राहूल वस फैंटासिक है, 97 और बहुत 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 खुबसूरत पारी, रिपीट मोट, हलाकि विराट थोड़े से डिसपॉंटेड होगे, कि यार इस नाच को फिनिश कर सकते थे, जादा बहतर कर सकते थे, लेकिन ठीक है, 85 वस नेवरलेस, हलाकि इसमें 85 में विराट को थोड़े से शिकायते होई, एक जो क्याच छूटा वो भाई साब, उस ताइम मगर क्याच गया तो मैच खतरता है, वो डराने वाला था, मतलब सांस यहां तक आ गई थी, बहुत खतरनाक था, थोड़ा मैं डिसपॉंटेड श्रिय साइयर से, आप चार नंबर पर आते हैं, आप एसे वाहियात चौट नहीं खेल सकते हैं, अगर आप उपर की दो विकेट 0-0 पर गये हैं, लेकिन ठीक है, केल रहूल ने समाला, हार देखने आकर थोड़ा एक्सिलेरिट किया और टीम इंडिया कमाल करे, रिजल वु एकोनॉमिकल थे, आट ओवर 33 रन, बाकि जैंपा की पिटाई हुई, आट ओवर में 53 रन, ये बड़ा प्लस पॉइंट था कि जैंपा जो में गेन बास थे, उनकी पिटाई हुई, लेकिन ओवर आल, इंडिया की बल्ले बल्ले रही, हमने बहुत अच्छी पारी के लिए, और मुझे लगता है कि इससे काफी जादा हमारा confidence बूस्ट होगा, और टीम इंडिया आगे आने वाले matches में काफी जादा अच्छा करी हुई, कि आपको भरोसा होगे क्यार आपने एक बड़ी टीम को, क्योंकि आउस्टेलिया कोई फालतू टीम नहीं, आस्टेलिया कैसे ट पर दस तरीके से राई लड़ी